हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके? मेरा नाम है प्रमोद। तो दोस्तों मैं कह सकता हूं कि वीवो ने यहाँ पे कमाल कर दिया है, क्योंकि गूगल के साथ एंड्रॉयड 13 का जो प्रीव्यू प्रोग्राम है ना, वो इंडिया में रिलीज़ कर दिया है। तो आज यहाँ पे हम यही बात करने वाले हैं कि वीवो का ऐसा कौन सा फ़ोन है जिसमें सबसे पहले एंड्रॉयड 13 का प्रीव्यू प्रोग्राम देखने को मिलेगा, इसको ज्वाइन करने के लिए क्या कुछ टर्म एंड कंडीशन है और आप इस प्रीव्यू प्रोग्राम में कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और क्या आपको अपने फ़ोन को क्लोज बीटा यानी एंड्रॉयड 13 के क्लोज बीटा में अपडेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इन सारी बातों के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों video के अंत तक बने रहिएगा। video अच्छी लगे तो यार लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये तो कन्फर्म हो गया है कि इंडिया में जो वीवो का एंड्रॉयड 13 देखने को मिलेगा ना, वो फनटच ओएस 13 पे होगा, ओरिजिन ओएस इंडिया में देखने को नहीं मिलेगा। अब बात करें दोस्तों कि वीवो का ऐसा कौन सा फ़ोन है जिसमें सबसे पहले एंड्रॉयड 13 का अपडेट देखने को मिला है प्रीव्यू प्रोग्राम के तौर पे, तो वो है वीवो का जो फ्लैगशिप डिवाइस है X80pro। इसमें सबसे पहले एंड्रॉयड 13 का प्रीव्यू प्रोग्राम देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि आपको प्रीव्यू प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए क्या कुछ टर्म एंड कंडीशन है। तो यहाँ पे मैं बता दूं दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा जिसकी टाइमिंग है सिक्सटीन ऑफ अगस्त से लेकर ट्वेंटी थर्ड ऑफ अगस्त तक। इस बीच में आपको अपना रजिस्ट्रेशन कर देना है और ट्वेंटी थर्ड अगस्त के बाद जो एंड्रॉयड 13 का प्रीव्यू प्रोग्राम है वो अपडेट रिलीज करना शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन एक कंडीशन यहाँ पे और है कि केवल 500 यूजर्स को ही ये अपडेट देखने को मिलेगा। तो अगर आप चाहते हैं क्लोज बीटा में पार्टिसिपेट करना तो फटाफट जाके अपने आप को रजिस्टर्ड कर लीजिएगा। तो हो सकता है कि अगर लकी रहे तो आपको वहाँ पे सीट मिल जाएगी। और दूसरा कंडीशन ये है कि जो आपका Vivo X80pro है ना, वो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर पे अपडेट होना चाहिए जिसका वर्जन है 12.0.12.7, तभी जाके आप क्लोज बीटा में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों कि ये प्रीव्यू प्रोग्राम में आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपल सा तरीका है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे सिस्टम अपडेट में चले जाइएगा और यहाँ पे जो सेटिंग का आइकन है ना, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ट्रायल वर्जन है, इस पर क्लिक करेंगे तो ऊपर यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे। सबसे ऊपर आप देख सकते हैं न्यू वर्जन ट्रायल, इसमें आपको नहीं जाना है। सबसे नीचे आप देख सकते हैं क्लोज बीटा प्रोग्राम, इसमें जाना होगा और इस पर क्लिक करेंगे तो आप एक तरह से रजिस्टर्ड हो जाएंगे प्रीव्यू प्रोग्राम के लिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि क्या आपको अपने फ़ोन को एंड्रॉयड 13 के क्लोज बीटा में अपडेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। हालांकि मेरे मना करने से कोई मानेगा नहीं, लेकिन मैं अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर कर दूं। मैं बता दूं दोस्तों कि ये जो अपडेट है ना, वो एक तरह से बीटा अपडेट भी नहीं है, क्लोज बीटा है। तो नॉर्मल सी बात है, इसमें बहुत सारे बग्स, बहुत सारे इशू देखने को मिलेंगे। तो हो सकता है कि आप अपने फ़ोन को अगर अपडेट कर देते हैं तो उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगे। अगर आप अपने फ़ोन को प्राइमरी डिवाइस की तरह यूज़ नहीं करते हैं ना, तो अपडेट कर सकते हैं, लेकिन उसको प्राइमरी डिवाइस की तरह यूज़ करते हैं थोड़ा वेट करिए और अपडेट आने दीजिए, तब जाके अपने फ़ोन को एंड्रॉयड 13 के बीटा अपडेट में अपडेट करिएगा। दोस्तों आज की video में बस इतना ही। video अच्छी लगी तो लाइक करिए। धन्यवाद।